R P Tech में आपका स्वागत है। आइए दोस्तों आइए, हम आपके लिए लेकर आ चुके हैं एकदम कमाल की ताजा खबरें। लाइक करिए, सपोर्ट करिए, सब्सक्राइब करिए और इस वीडियो को पूरा एंड तक देखते रहिए, जिससे टेक्नोलॉजी रिलेटेड सारी इंफॉर्मेशन हो आपके पास सबसे पहले। तो आज की tech news शुरू करते हैं। पहली खबर की शुरुआत करते हैं भाई वीवो से। Vivo x ninety series हाल ही में चाइना में लॉन्च की गई है और Vivo x ninety series के अंदर एक और नया स्मार्टफोन बहुत ही जल्दी आने वाला है जिसका नाम है Vivo x ninety S। और ये जो स्मार्टफोन है वो गूगल सपोर्टेड डिवाइस लिस्ट पर स्पॉट किया जा चुका है, यानी समझ लीजिए इसका लॉन्चिंग जो है वो काफी ज्यादा नजदीक है। अब देखते हैं कि भाई Vivo x ninety series के अंदर आने वाला ये जो नया स्मार्टफोन है वो हमें कितना ही जल्दी देखने को मिल जाता है, इस बात का इंतजार है। जी हाँ, ओराइमो की बात करते हुए ओराइमो ने अपने नए टी डब्ल्यू एस को लॉन्च कर दिया है। जी हाँ, जिसका नाम है oraimo freepods four। और यही नए टी डब्ल्यू एस के अगर कोई फीचर्स के बारे में बात की जाए तो भाई एक्टिव नॉइज कैंसलेशन देखने को मिल जाता है। ये नए टी डब्ल्यू एस में साथ साथ thirty five point five hours का प्लेबैक टाइम देखने को मिल जाएगा, हैवी बेस डायनेमिक ड्राइवर्स देखने को मिल जाएंगे। और यही नए टी डब्ल्यू एस की अगर कीमत की बात करें तो इसे लॉन्च किया गया उन्नीस सौ निन्यानवे रुपए की प्राइस से। अगर आप इसे खरीदना चाहते हो तो अभी फिलहाल ये आपको इंट्रोडक्टरी प्राइस पर देखने को मिल जाएगा सिर्फ पंद्रह सौ निन्यानवे रुपए में। और ये नए टी डब्ल्यू एस को अगर आप खरीदना चाहते हो तो आप अमेज़न पर या फिर उनकी खुद की वेबसाइट है वहां पर आप इसे चेकआउट कर सकते हो। जी हाँ, Insta three sixty Go three ये जो कॉम्पैक्ट कैमरा है वो बहुत ही जल्दी लॉन्च हो सकता है क्योंकि इसे सिरिम सर्टिफिकेशन मिल चुका है, यानी इसका लॉन्चिंग नजदीक है। और ये जो कैमरा है वो कहा जा रहा है Insta three sixty Go two कैमरे से काफी बेहतरीन होने वाला है। कहा जा रहा है हाई रिजोल्यूशन देखने को मिल जाएगा, थ्री के रिजोल्यूशन, तो अच्छी बात है। वाइडर डायनेमिक रेंज देखने को मिल जाएगी, फास्टर फ्रेम रेट्स देखने को मिल जाएगी one twenty F P S तक के, और I P x eight की रेटिंग भी देखने को मिल जाएगी, लॉन्गर बैटरी लाइफ होगी। तो ये काफी अच्छी बात है। अब देखते हैं कि भाई ये जो Insta three sixty Go three ये जो नया कॉम्पैक्ट कैमरा है वो हमें कितनी जल्दी देखने को मिल जाता है, इस बात का इंतजार है। जी हाँ, Realme की बात करते हुए Realme का एक बजट किंग बहुत ही जल्दी आने वाला है जिसका नाम है realme C fifty one। और ये जो स्मार्टफोन है वो N B T C, B I S and T U V subscription website पर स्पॉट किया जा चुका है, यानी समझ लीजिए इसका लॉन्चिंग काफी ज्यादा नजदीक है। और यहाँ से पता ये भी लग रहा है कि ये जो स्मार्टफोन आएगा जिसमें हमें चार हजार आठ सौ अस्सी एम एच की बैटरी एंड थर्टी थ्री what का फास्ट चार्जिंग सपोर्ट देखने को मिल जाने वाला है। अब देखते हैं कि Realme का ये जो नया स्मार्टफोन है वो हमें कितनी ही जल्दी किस कीमत पर क्या स्पेक्स देखने को मिल जाता है, इस बात का इंतजार है। और आप एक्साइटेड हो Realme के यही नए बजट किंग स्मार्टफोन को लेकर, क्या सोचे आपकी इसके बारे में कमेंट में जरूर से बताइए। सैमसंग की बात करते हुए सैमसंग ने फाइनली अपना Samsung Galaxy F fifty four five G smartphone को भारत में लॉन्च कर दिया है। और यही स्मार्टफोन के अगर कुछ स्पेक्स के बारे में बात करें तो फिर सिक्स पॉइंट सेवन इंच की F H D plus AMOLED display देखने को मिल जाती है, वन ट्वेंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश के साथ एक्सिनोस थर्टीन एटी चिपसेट देखने को मिल जाएगी, one hundred eight plus eight plus two megapixel triple rear camera setup, thirty two megapixel front selfie camera, six thousand M H battery, twenty five watt fast charging support, Android thirteen out of the box. और ये जो स्मार्टफोन है इसकी अगर कीमत की बात करें तो इसका जो eight G B RAM two fifty six G B storage के साथ आने वाला जो वेरिएंट है जिसकी कीमत रखी गई उनतीस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। और यहाँ पर आपको फिलहाल इंट्रोडक्टरी प्राइस पर दो हजार रुपए का फ्लैट डिस्काउंट देखने को मिल जाता है, जिससे इफेक्टिव प्राइस हो जाएगी सत्ताईस हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए। और ये जो स्मार्टफोन है इसका जो प्री ऑर्डर है वो कल से ही स्टार्ट हो चुका है। अगर आप करना चाहते हो तो डेफिनेटली सैमसंग की वेबसाइट या फिर फ्लिपकार्ट से कर सकते हो। और आप हमें ये बताइए आपको ये स्मार्टफोन की प्राइस कैसी लगी, क्या सोचे आपकी इसके बारे में, कमेंट में जरूर से बताइए। एप्पल की बात करते हुए एप्पल का जो W W D C दो हज़ार तेईस जो इवेंट है जो कि हाल ही में गया है, जहां पर एप्पल ने खुद से अनाउंसमेंट किया था airpods pro to का, जहां पर एक आपको स्टेबल अपडेट देखने को मिलने वाली है बहुत ही जल्दी, कहा जा रहा है सितंबर में रोल आउट कर दी जाएगी। और ये जो अपडेट है जिसमें आपको काफी सारे फीचर्स देखने को मिलने वाले हैं। कहा जा रहा है कि भाई आपको इसमें automatic switching, mute unmute call वाला फीचर देखने को मिल जाएगा। साथ ही साथ कहा जा रहा है कि और भी बहुत सारे आप कस्टमाइजेशन वगैरह कर पाओगे। तो बहुत ही बेहतरीन अपडेट आने वाली है। अगर आपके पास है airpods pro to तो थोड़ा वेट कर लीजिए, जैसे ही नए अपडेट को रोल आउट कर दिया जाता है उसे इंस्टॉल करके नए बेहतरीन फीचर्स का बेनिफिट लीजिए। जी हाँ, एप्पल की बात करते हुए एप्पल के जो डिवाइसेस होते हैं वहां पे हमें सीरी देखने को मिल जाता है, जहां पर आप उसे कमांड देते हो हे सीरी, तब जाके वो ट्रिगर होता है कमांड, एंड जो भी आप उसके बाद कमांड दोगे वो उस हिसाब से काम करता है। बट अब कहा जा रहा है कि भाई हे सीरी को चेंज कर दिया गया है और उसके जगह सिर्फ सीरी कर दिया गया है। यानी आप बोलोगे सीरी तो वो कमांड जो है वो ट्रिगर हो जाएगा और फिर आप जिस हिसाब से कमांड दोगे उस हिसाब से वो काम करेगा। जो कि ये जो फीचर है वो पहले से एलेक्सा में अवेलेबल है। और कहा जा रहा है कि भाई एप्पल के सभी डिवाइसेस में सीरी के ये नए फीचर्स के साथ आने वाली जो अपडेट है वो बहुत ही जल्दी रोल आउट होने वाली है। अब देखते हैं कि भाई ये जो नई अपडेट है वो हमें कितनी जल्दी देखने को मिल जाती है, इस बात का इंतजार है। और आप हमें ये बताइए आपने कभी भी एलेक्सा का इस्तेमाल किया है या नहीं, कमेंट में जरूर से बताइए। लावा की इतनी भयंकर वापसी के साथ लग रहा है और भी जो इंडियन ब्रांड्स है वो जग चुकी है और वो भी बहुत ही जल्दी वापसी करने वाली है। जी हाँ, कहा जा रहा है भाई आईटेल का एक नया स्मार्टफोन आने वाला है और ये जो स्मार्टफोन है वो अमेज़न पर सेल किया जाएगा। लैंडिंग पेज निकलकर बाहर आ चुका है और यही स्मार्टफोन के अगर स्पेक्स के बारे में बात की जाए तो भाई सिक्स पॉइंट सिक्स इंच की एच डी प्लस डिस्प्ले देखने को मिल जाती है नाइंटी हर्ट्ज के रिफ्रेश रेट के साथ। चिपसेट कौन सी है अभी इसके बारे में कोई भी इंफॉर्मेशन हमें देखने को नहीं मिल रही है। Fifty megapixel rear primary camera sensor, triple rear camera setup देखने को मिलने वाला है। One twenty eight G B storage, five thousand M H battery, ten watt का fast charging support, type C port, Android thirteen out of the box देखने को मिल जाएगा। और ये जो स्मार्टफोन इसकी प्राइस मुझे लग रही है कि आठ हजार नौ सौ निन्यानवे रुपए रख सकता है आईटेल। अब देखते कि इसे किस कीमत पर लॉन्च किया जाता है, इस बात का इंतजार है। और ये जो कहा जा रहा है ना कि भाई इंडिया का पहला ऐसा स्मार्टफोन होगा जिसमें हमें सिक्सटीन जीबी रैम देखने को मिल जाएगी। मेरे हिसाब से मुझे लग रहा है कि भाई आठ जीबी रैम देखने को मिल जाएगी और आठ जीबी वर्चुअल रैम होने वाली है। जी हाँ, अब देखते हैं कि भाई ये जो स्मार्टफोन है वो हमें कितनी जल्दी देखने को मिल जाता है, इस बात का इंतजार है। जी हाँ, काम की डील की बात करते हैं, अगर आपको चाहिए एक यूएसबी वाईफाई एडेप्टर वो भी कम कीमत में और वो भी बेहतरीन ब्रांड का, तो ये जो डील है वो आपके लिए डेफिनेटली काम की होने वाली है। वही Gizga essential U S B wifi adapter फिलहाल बहुत ही बेहतरीन कीमत में भी आपको अमेज़न पर देखने को मिल जा रहा है। और यही एडेप्टर के अगर कुछ फीचर्स के बारे में बात की जाए तो काफी कॉम्पैक्ट साइज का ये nano U S B wifi adapter है और ये जो डोंगल है वो हर एक डिवाइस के लिए कंफर्टेबल रह जाएगा। और ये जो एडेप्टर है जिसमें आपको one fifty M B P S तक की स्पीड देखने को मिल जाएगी। और इसी एडेप्टर की अगर कीमत की बात करें तो ये अभी आपको अमेज़न पर देखने को मिल जाएगा सिर्फ एक सौ उनसत्तर रुपए में। काफी बेहतरीन डील है, अगर आपको चाहिए तो आप इसे जरूर से चेकआउट कर सकते हो। उसकी जो लिंक है आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगी। गेमिंग की बात करते हुए अगर आप प्लेस्टेशन प्लस की मेंबरशिप वगैरह का इस्तेमाल कर रहे हो तो भाई जून की जो गेम है वो आ चुकी है। जी हाँ, जहां पर हमें तीन बेहतरीन टाइटल्स देखने को मिल जाते हैं। पहली गेम की बात करते हुए जुरासिक वर्ल्ड एवोल्यूशन टू, दूसरी गेम की बात करते तो वो है ट्रैक टू योमी, एंड जो आखिरी गेम है जिसका नाम है N B A two K twenty three. यानी तीनों ही बेहतरीन टाइटल है। आप हमें ये बताइए आपको इनमें से कौन सा टाइटल पसंद आया, कमेंट में बताइए। तो बस आज की tech news यहाँ पे खत्म होती है। उम्मीद करता हूँ पसंद आएगी। पसंद आए तो लाइक कीजिए, चैनल पर जब से नए होगे तो सब्सक्राइब कर लीजिए। कल मिलते हैं आपसे, तब तक के लिए keep always smiling, stay safe, take care, जय हिंद, वंदे मातरम।